जब डॉक्टर के बच्चे डॉक्टर बन सकते हैं, वकील के बच्चे वकील बन सकते हैं, पुलिस वालों के बच्चे पुलिस ज्वाइन कर सकते हैं, तो फिर फौजियों के बच्चों के ऊपर ये ब्लेम क्यों आता है कि भैया सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड तुम्हारी गलतियों को नजरअंदाज कर रहा है, भैया तुम तो यार फौजी अफसर के बच्चे हो, तुरंत सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड तुम्हें सेलेक्ट करेगा। तुम तुम्हारे फादर फौज में हैं, इन्फेंट्री की यूनिट में है, तुम्हारा तो यार हो ही जाएगा। ऐसे सारे ब्लेम्स आज सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स नमस्कार, स्वागत है आप सबका Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। आज मैं बात कर रहा हूं सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड में सबसे बड़े मिथ के बारे में कि भैया क्या फौज में जिनके फादर्स काम करते हैं उनका ssb बोर्ड में रिकमेंडेशन आसान से हो जाता है? क्या आपके फादर अगर फौज में अफसर हैं तो क्या सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड आपको तुरंत रिकमेंडेशन दे देगा? चलिए समझते हैं। सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड एक ऐसा बोर्ड है जहां पे किसी प्रकार का कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं है, ना बी जे पी, ना कांग्रेस, ना आम आदमी पार्टी, ना कोई और, ना कोई और, ना कोई और, क्योंकि सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड इस सबसे मुक्त है। सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड एक ऐसा बोर्ड है जिसमें आपकी कास्ट क्या है, आप एस सी हैं, एस टी हैं, ओ बी सी हैं या अनरिजर्व्ड कैटेगरी के हैं, जनरल कैटेगरी के हैं, फौज के सिलेक्शन बोर्ड को इस चीज़ से बिल्कुल मतलब नहीं, क्योंकि सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड बड़ा साफ सुथरा बोर्ड है। ऐसा बोर्ड है जिसमें स्क्रीनिंग वाले दिन रैंडमली चेस्ट नंबर्स डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। जब स्क्रीन इन हो जाता है कैंडिडेट, फिर से दूसरे चेस्ट नंबर्स दिए जाते हैं जो रैंडमली दिए जाते हैं, और आपकी आइडेंटिटी चेस्ट नंबर्स होती है, आपकी आइडेंटिटी आपका नाम, पिताजी का नाम नहीं होता। और अगर ऐसा होता तो लेफ्टिनेंट जनरल नानावती जी, जो एक समय पे नॉर्दर्न आर्मी के कमांडर थे, उनके बेटे को क्यों नहीं रिकमेंडेशन मिला? क्यों मेजर जनरल रैंक के अधिकारियों के बच्चों को रिकमेंडेशन नहीं मिलता? क्यों भारतीय वायुसेना के एयर वाइस मार्शल रैंक के अधिकारियों को रिकमेंडेशन नहीं मिलता? Defence aspirants, services selection board आपकी ऑफिसर लाइक क्वालिटीज को ढूंढ रहा है। ये बात सच है कि जब आप फौजी माहौल में आपकी अपब्रिंगिंग होती है तो कुछ कुछ वो ट्रेट्स आपके अंदर नेचुरली दिखने को मिलते हैं। नेचुरली पंद्रह ऑफिसर लाइक क्वालिटीज में से कुछ ऑफिसर लाइक क्वालिटीज आपके अंदर दिखती हैं, क्योंकि आपने हमेशा अपने पिताजी को देखा है, क्योंकि आप हमेशा उस माहौल में रहे हो। पर इसका मतलब ये नहीं कि फौज कुछ क्वालिटीज़ के बेसिस पे फौजी अफसरों और फौजी जवानों के बच्चों को यूं रिकमेंडेशन दे दे। इसका मतलब ये नहीं कि जे सी ओ साहब हैं तो उनके बच्चे को यूं रिकमेंडेशन मिल जाए, नहीं। जैसे डॉक्टर्स के बच्चों को थोड़ा बहुत बायोलॉजी की नॉलेज ज़्यादा होती है बाकी बच्चों से, जैसे वकीलों के बच्चों को थोड़ी बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है बाकी लोगों से जो एडवोकेसी फील्ड में आ रहे हैं, जैसे पुलिस वालों को पुलिस वाले के बच्चों को ज़्यादा नॉलेज होती है धाराओं के बारे में, वैसे ही फौजियों के बच्चों को भी ज़्यादा नॉलेज होती है यूनिट्स के बारे में, रेजिमेंट्स के बारे में, एयरफोर्स के स्क्वाड्रन्स के बारे में, वेपन्स के बारे में, इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, रैंक के बारे में। पर ये एक बेस नहीं बनता सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड में रिकमेंडेशन का। ये एक बेस नहीं बनता कि सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड आपकी गलतियों को नज़रअंदाज कर देंगे। एस्पिरेंट्स, ये बहुत बड़ा मिथ चल रहा है, और मिथ इसलिए हो जाता है क्योंकि जब कैंडिडेट रिकमेंड नहीं होता, कॉन्फ्रेंस आउट हो जाता है, तो एक ह्यूमन नेचर है जो पास हो जाता है उससे पूछते हैं बेटा भाई तुम तुम्हारे फादर क्या करते थे। अगर किसी ने बोल दिया कि आर्मी में थे, एयरफोर्स में है, नेवी में है, तो एक हवा चल गई कि यार देखो फौजी का बच्चा था इसलिए पास हो गया। आज भी सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड रिजर्वेशन मुक्त है, आज भी सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड करप्शन मुक्त है, इसलिए ऐसे ब्लेम्स ना डालें। उल्टा अगर आप सेना में अधिकारी बनना चाहते हैं, अगर आप सेना में अफसर बनना चाहते हैं तो सही गाइडेंस लीजिए, क्योंकि इंटरनेट के इस ज़माने में मिसगाइडेंस और गाइडेंस साथ साथ चल रही है। बहुत सारे ऐसे कोचिंग संस्थाएं हैं, बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जो वो कैंडिडेट्स चला रहे हैं जो सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड दो तीन बार दे के आए हैं, ssb interview दो तीन बार दे के आए और वो खुद कोचिंग देने लग गए। मैं अक्सर बोलता हूं कि विनाश और विकास साथ साथ होता है। जहां एक तरफ इंटरनेट का ज़माना बढ़ रहा है, वहीं पे विनाश भी हो रहा है, क्योंकि सही गाइडेंस नहीं मिल रही है। अगर आप भी सेना में अफसर बनना चाहते हैं, अगर आप भी फौज में सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यूज को फेस करने जा रहे हैं, then go prepared, क्योंकि आज भी सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड का pass rate three point six percent है। मैं एक एवरेज पास रेट बता रहा हूँ, कुछ एंट्रीज में ये पास रेट ज़्यादा है, कुछ एंट्रीज में ये पास रेट कम है, but average pass rate three point six percent है। और three point six percent pass rate में अगर आप अपने आप को रिकमेंडेड कैंडिडेट देखना चाहते हैं तो सही गाइडेंस लीजिए, उन एसेसर्स से पढ़िए जो खुद सिलेक्शन बोर्ड में रह चुके हैं। जैसे Trishul Defence Academy के founder late wing commander Anoop Mehrotra ji four Air Force selection board Varanasi, two Air Force selection board Mysore में जी टी ओ थे।
Colonel Pankaj Mehrotra sir army के सिलेक्शन सेंटर ईस्ट इलाहाबाद में एंड आर्मी के सिलेक्शन सेंटर भोपाल में डिप्टी प्रेसिडेंट थे, एक्स इंटरव्यूइंग ऑफिसर थे। कर्नल सौमित्रो दत्त सर जो खुद कपूरथला बोर्ड में सीनियर जी टी ओ थे जब कपूरथला बोर्ड होता था, अब वो जलंधर शिफ्ट हो गया। ब्रिगेडियर अमर नारायण सर जो नाइनटीन एस एस बी के प्रेसिडेंट थे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपना जीवन सिलेक्शन बोर्ड में बिताया है। ये वो लोग हैं जो ट्रस्टेड लोग हैं। ये वो लोग हैं जिनके पास एक्सपीरियंस है आप जैसे कैंडिडेट्स की एस एस बी प्रोसीजर का। आज यही कारण है कि पिछले बीस सालों से Trishul Defence Academy ने हर एक nda के बैच में, हर एक टी एस के बैच में, हर बार एफकैट एंट्री में हमने रिकमेंडेशंस दिए हैं। Entries like T G C, N C C special entry, जिसमें पास रेट कम है, जिसमें वैकेंसीज कम है, उसमें भी Trishul Defence Academy students, Trishul Defence Academy के स्टूडेंट्स रिकमेंड हुए हैं। साढ़े छह सौ से ज़्यादा अधिकारी फौज को हम दे चुके हैं और गिनती बरकरार है। अगर आप भी सेना में अधिकारी बनना चाहते हैं तो नीचे लिखे हुए नंबर पे संपर्क करें और प्लीज़ इस मिथ से दूर रहें। सुनी सुनाई बातों पे मत जाएं, जो हवा उड़ गई उस पे मत जाएं, किसी ने वीडियो बना दी लाखों व्यूज़ हो गए, प्लीज़ ऐसा बिल्कुल नहीं है। फौजी जवानों के, फौजी अफसरों के बच्चों को भी फौज में जाने का बिल्कुल हक है। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो पसंद आई तो दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you, जय हिंद।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।